कोरोना संकट काल में स्वास्थ्य विभाग में हुए घोटाले की जाँच सीटिंग जज से करवाने को लेकर अब विपक्ष हाई कोर्ट में याचिका दायर करने जा रही है। कांग्रेस के महासचिव और विधायक विक्रमादित्य सिंह ने शिमला में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के पास ही स्वास्थ्य विभाग है और विजिलेंस भी उन्हीं के अंडर काम करती है। ऐसे में जाँच निष्पक्ष होने पर सवाल खड़े हो रहे हैं। कांग्रेस इस मामले की जाँच हाई कोर्ट के सिटिंग जज से करवाने की मांग कर रही है और राज्यपाल को भी इसको लेकर ज्ञापन सौंपा है। लेकिन सरकार इस मामले की जाँच विजिलेंस से ही करवाने की बात कर रही है और सरकार जल्द इस मामले की जाँच सिटिंग जज से नहीं करवाती है तो कांग्रेस अध्यक्ष, नेता प्रतिपक्ष सहित सभी विधायक जल्द बैठक कर हाई कोर्ट में याचिका दायर करने का फैसला करेगा और कोर्ट से आग्रह किया जाएगा कि मुख्यमंत्री के विभाग में भी भ्रष्टाचार हुआ है, ऐसे में जाँच निष्पक्ष नहीं हो सकती है। मुख्यमंत्री जब तक पद पर बने हुए हैं, ऐसे में जाँच प्रभावित हो सकती है। विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि सरकार के संकट काल में भी भ्रष्टाचार पनप रहा है और देश में हिमाचल शर्मसार हुआ है। इस मामले में बीजेपी अध्यक्ष का इस्तीफा देकर लोगों की आँखों में धूल झोंकने का काम किया गया, जबकि ये बहुत बड़ा घोटाला है। आगामी दिनों में और भी घोटाले सामने आएँगे। बीजेपी नेताओं और उनके रिश्तेदारों को टेंडर दिए जा रहे हैं।
इसलिए जब तक इसकी इंक्वायरी पूरी नहीं हो जाती है, जिस नैतिकता की आधार की बात मुख्य राजीव बिंदल जी ने बारी बारी करी और उन्होंने कहा कि मैं कुंदन निकल कर बाहर आऊँगा, समय आ गया है मुख्यमंत्री जी कि आपको भी कुंदन बनकर बाहर निकलने की आवश्यकता है। आप भी प्रदेश के लोगों को आपकी भी उतनी ही जवाबदेही है जितनी भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष की थी। इसलिए आपको जब तक ये इंक्वायरी पूरी नहीं हो जाती है, नैतिकता के आधार पर आपको इस्तीफा देने की आवश्यकता है और सही रूप से इन्वेस्टिगेशन इसमें होनी चाहिए। जो भी इसमें लोग इन्वॉल्व है, चाहे वो भाजपा के कई नेता हैं जिनके इसमें ऑडियो टेप्स आई है या और भी लोग जो इन्वेस्टिगेशन के माध्यम से इसमें आएँगे, उसके बारे में इंक्वायरी होनी चाहिए। और क्योंकि अभी जो विजिलेंस डिपार्टमेंट है वो डायरेक्टली मुख्यमंत्री जी के अंडर है, इसलिए अगर इसमें कोई सही निर्णय सरकार नहीं लेती है तो आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएगी और हम हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश से ये निवेदन करेंगे कि इसमें कोर्ट मॉनिटर्ड इंक्वायरी इस घोटाले में होनी चाहिए।
वहीं विक्रमादित्य सिंह ने मुख्यमंत्री पर निशाना साधा और कहा कि सीएम की कथनी और करनी में बड़ा अंतर है। बागवान लंबे समय से सेब की पेटियों और मजदूरों की व्यवस्था करने की मांग उठा रहे हैं। इसके लिए कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल भी मुख्यमंत्री से मिला था, लेकिन कोई व्यवस्था नहीं की गई। सेब सीजन में भी जहाँ दो करोड़ सेब पेटियाँ लगती हैं, लेकिन अभी तक 50 लाख पेटियों की ही व्यवस्था की गई है। पीआईटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।